बस तीन, इन समस्याओं से हमेशा दूर रहना। पहली कोचिंग, दूसरी दोस्त और तीसरी किताब। बस इस तीन से अगर बच गए तो जिंदगी सार्थक है।
सर लोगों को कहना है कि एडवांस भी पढ़ने बिना पढ़े नहीं हो सकता।
हम बता देते हैं ना, अभी दो मिनट में क्लियर कर देते हैं कॉन्सेप्ट ही। सबसे पहला कोचिंग। कोचिंग कौन सा ले, और कोचिंग तो सबको लेना। यहां दो ऑप्शन होता है, एक तो होता है कि सेल्फ है ना, और एक होता है कोचिंग के सहारे, और एक होता है ऑनलाइन। ऑफलाइन तो यहीं पे आ जाइएगा। ये तीन जो होता है इसी तीन पढ़ाई का है, कोचिंग का ही तीनों गेम चलता है। सबसे बड़ी समस्या कोचिंग है, ये नहीं है समस्या कोचिंग। किस कोचिंग में जाया जाए, कौन सा कोचिंग जो है हमारी जिंदगी को सार्थक बनाएगा। कोचिंग अभी जो चल रहा मार्केट में वो दो तरीके का कोचिंग है। एक कोचिंग है जो सबसे अधिक फीस ले रही है, एक कोचिंग है जो सबसे कम फीस लेती है। अब ये अपनी औकात के अकॉर्डिंग आपको चूज करना होगा कि कहां चूज करें। यहां आपको कुछ नहीं बोलने वाला मैं हूं। आप उस कोचिंग में जाइए जहां पे आपको फायदा हो, आप उस कोचिंग में मत चले जाइए जहां पे कोचिंग वाले को फायदा हो। अब इसके लिए तो आपको चूज करना होगा कहां जाना है। हमारे पास आइएगा, पचास के बाद हम सीट बदल देते हैं, बस पचास हुआ खेल खत्म। जहां पे आराम से यहां से आप पूछ सकते हैं, हमसे बातें कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम हो तो जो भी टीचर हैं उन सबसे बात कर सकते हैं। लेकिन जहां दो हजार की भीड़ है वहां क्या कर लीजिएगा। हमारे पास आइएगा तो हम आपसे फीस कितना मांगेंगे, सात हजार पांच सौ एक साल के लिए। अब इससे कम और क्या मांगे आपसे बताइए ना। सात हजार पांच सौ एक साल का फीस फाउंडेशन का। अब क्या चाहते हैं? उसके बाद भी अगर आपको ज्यादा लगता है तो आप वन डे की तैयारी कीजिए, मत आइए इस फील्ड में, इस फील्ड आपके लिए नहीं है, बर्बाद हो जाइएगा। आपको आपके दिमाग में क्या रहता है, दो सौ वाला करेंगे, फैक्ट्री में बैठा हुआ लोग हैं, जाओ दो सौ वाला में, दो सौ साल रोना और फिर कंधा हम आना, पढ़ोगे वहां रोने यहां पहुंचोगे, यही रोना है, यही आंसू गिराना।
तो पहले तो ये कोचिंग डिसाइड करना है, और कोचिंग डिसाइड करने के लिए आपको वहां जाके थोड़ा सा पढ़ाई देखना होगा कैसे है, वहां के लोगों से पूछना होगा। जो कोचिंग जा रहा है, जो सुन रहा है उसकी बातों से नहीं, जो जानता हो कि वो क्या है टीचर, वो कैसे पढ़ा रहे हैं, उनका क्या है पढ़ाने का तजुर्बा, कितने दिन में कंप्लीट करेंगे, बच्चा का होता है सही तरीके की मार्गदर्शन की नहीं। हम कोचिंग नहीं ढूंढते जी, हम किराना दुकान ढूंढते हैं। लिखे हुए ऊपर में बीपीएससी और नीचे में क्या लिखे हुए, दरोगा है, एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, है कि नहीं? कोई चीज छोड़ता ही नहीं, हाईवे है, टीचर है, तो फिर आप क्यों लिखे हुए सिविल सर्विसेज? और उतना ही नहीं, यूपीएससी भी लिख देता।
तो ये यूपीएससी से तैयारी।
हां, अब बताओ, जो दरोगा पढ़ा रहा है, जो एसएससी पढ़ा रहा है, जो रेलवे पढ़ा रहा है, वो यूपीएससी लिख दिया। यूपीएससी को भी लोग नहीं छोड़ता, उसको भी नहीं छोड़ता। हमको क्या लिखने नहीं आता क्या? अगर बीपीएससी लिखा बस दरोगा लिख दें, ओवरफ्लो चलेगा बैच। सिर्फ टेस्ट लगा देना तो जगह नहीं मिलेगा यहां, और यहां आजू बाजू में कोई दूर तक नहीं टक्कर दे सकता। लेकिन नहीं, इस संस्था को युगों युगों तक जब तक हमारी सांस चलेगी ये बीपीएससी के लिए समर्पित रहेगी। चाहे सीतामढ़ी हो, चाहे भागलपुर हो, चाहे बक्सर हो, या फिर चाहे गया हो। अगर यहां पे कोई बेटा या बेटी ये बोले ना कि मम्मी मुझे बीपीएससी की तैयारी करना है, तो उसकी मां खुल के बोले, बस बेटा अगर Patna जा रही हो तो सुनामी गुरु जाकर पढ़ लो, बाकी कहीं मत जाओ, और अदर कंपटीशन के लिए कहीं भी चली जाओ, बीपीएससी के लिए यहीं आओ। क्या ये है तो बड़ी छोटी बात, लेकिन बहुत बड़ा ड्रामा है। आप यहां बैठे हुए हैं 12th पास करके, आप यहां से कहो कि सुजीत सर मैं एसएससी भी तैयारी करूंगा, बैंकिंग भी करूंगा, रेलवे भी तैयारी करूंगा, तो मैं क्या करूंगा? भाई नमस्ते, निकलो यहां से। अब जो संस्था इतनी चीजें लिखी हुई है, आपको समझ में नहीं आ रहा वो क्या करके रखी हुई है, उसको आपके सपनों से कोई मतलब नहीं है, उसको सिर्फ अपनी इकोनॉमी से मतलब है। लेकिन आप इतने पैदल हो ना कि आपको 200-300 दिखता है और आप वहां जाके एंट्री कर लेते हो और रोने के लिए सुनामी गुरु के पास आते हो। आओगे ही, गारंटी है। हां, अब लोग कुछ शर्म से नहीं आते, वो अलग बात है। कोई ऐसा दिन नहीं है, यकीन से कहता हूं, गॉड प्रॉमिस, 5 लोग आके नहीं रोके जाते हैं कम से कम। लेकिन हम भी वैसा ही इंसान है, हम सीधा एक बार जरूर पूछ लेते हैं कौन से संस्था में गए थे, फिर अपनी दिल की दास्तां बताता है। हम बोलते ठीक ही तो किया, गलत क्या किया, ठीक तो किया, क्या गलत बोल रहे हैं? आगे में हाथ डाले हो तो जला, तो इसमें कौन बुरा बात है बताओ? हम क्यों बेचारे वो टीचर वो संस्था का बुराई करें? बुलाया था संस्था वाला आपको, मैसेज दिया था, तुम गया था ना, तो ठीक तो किया, गलत क्या किया? क्या गलत बोल रहे हैं शंकर जी?
नहीं लेकिन है सर कि अगर टीचर है कि बोला जाए आप जितना बोले हैं कि हम Answer Writing करा देंगे, syllabus टाइम पे दे देंगे, आपको टेस्ट सीरीज भी लगवा देंगे, तो उतना तो करना चाहिए उनको जहाँ भी जाए।
हाँ हाँ,
लड़का क्लास देख के जाता है और वहाँ जाने के बाद क्या करते हैं, छः महीना का टारगेट लिखा देंगे उसमें कि हम जुलाई में कंप्लीट कर रहे हैं।
क्यों करेगा?
जुलाई में आपका मिडावल हिस्ट्री है पंद्रह दिन, जब पंद्रह दिन रहेगा तो टोटल पाँच पाँच घंटा, सात सात घंटा, आठ आठ घंटा करके खत्म करवा देंगे। क्या वो लड़का घुसबे नहीं करता है,
सही करता, उसका इतिहास ही वही है, सबको पता है।
वो कॉपी तैयार होता है।
हमने हैं पिछले चार साल पांच साल से खोले हुए, वो तो पिछले बीस साल से खोले हुए, आपको अभी तक नहीं पता चला।
उसके बाद बोला जाएगा कि हम Answer Writing कर रहे हैं, Answer Writing भी लिख के दीजिएगा दोबारा, आपके हो ही नहीं सकता कि आप उनको दे कीजिए।
बिल्कुल कुछ नहीं करेगा, वो कुछ करने के लिए है ही नहीं है। आपको ठीक करता है,
एक बार जाइए दोबारा डांट के भगा देंगे।
इनको, इनको कुछ नहीं, सही करता है। कृष्णा जी हम एक्सेप्ट करते हैं, ये लोग को सही करता है। हम ऐसे टीचर को सैल्यूट करते हैं कि ऐसे, ऐसे जो है ना पैसा बचाने वाले स्टूडेंट के साथ में ठीक करते हो तुम।
लड़का लड़का सब दंगा करता है, मारा मारी करता है, तो पुलिस बुला लेते हैं, उनके पास सारा व्यवस्था है, लड़का करे क्या करे।
हाँ, कुछ नहीं करेगा। कौन गया था, कौन बोला था जाने वहां? यहां हम क-, कितना में पढ़ा रहे हैं? पचहत्तर सौ में। वहां कितना मोड़ा? पांच सौ में। सात हजार का प्रॉफिट दिखा था। और सात जन्म का जो होगा तुम्हारे साथ कुकर्म, वो कौन झेलेगा? रोना तुम्ही को है ना, तो रो। वो गलत क्या किया? तुम पैसा बचाया ना, तो जितना चीनी डालोगे उतना ही मीठा होगा ना। अब क्या चाहते हो, पांच सौ रुपया में वो Answer Writing करवा दे, टेस्ट सीरीज चलवा दे, जीडी चलवा दे, एडिटोरियल पढ़वा दे। वो पागल है, हम होशियार हैं। आया समझ में? गया दिमाग में? और रियलिटी यही है। दूसरी बात है, अब इसका समाधान हो गया, इसका कुछ नहीं है, ये इंसान अपने से समझ सकता है। और ये अब समझाने वाले सिर्फ एक इंसान बचे हैं, उसके मां बाप। अब मां बाप जागरूक होना शुरू हो गए। अब मां बाप बोलते हैं कि यहां जाओ बेटा। दूसरा दोस्त, दोस्त यहां नहीं है इस फील्ड में, इस फील्ड में मतलब ही बनो। आप राजा बनने आए हो, एक जिला का मालिक बनने आए हो। अगर मालिक बनना है तो दोस्ती को दुश्मनी में कन्वर्ट कर दो। अगर यहां दोस्ती करोगे तो मालिक कभी नहीं बनोगे। मालिक सिर्फ मालिक से दोस्ती करता है और किसी से नहीं। इस समय आप नौकर हो, इस समय क्या अस्तित्व है आपका? आप लोग का कोई अस्तित्व है? हाँ? एक ऑटो वाला भी आपको आलोचना कोई शब्दों से कर सकता है, कोई अस्तित्व नहीं है आपको। और आपको अगर मालिक बनना है तो आप मतलबी बनो, और इतिहास इसका गवाह है। अगर जरूरत पड़े तो फिर क्या करो, मालिक बनने के लिए कुछ भी हद तक गिर सको। यानी पढ़ने के लिए, कहने का मतलब है कि पढ़ने के लिए कोई दोस्त नहीं है दुनिया में।
अकेले पीटी देना है, अकेले पीटी बैठ के देना है, अकेले मेंस देना है, अकेले इंटरव्यू रूम में जाके इंटरव्यू देना है, और सिर्फ अकेले ही आपका रिजल्ट निकलेगा। फिर दोस्त तो कहीं है ही नहीं था, तो दोस्ती में क्या समय गुजार दिए। एक तो दोस्ती होता है रूम पार्टनर, और एक दोस्ती होता है, यहां जो दोस्ती कहने वाली बात हूं वो है जीएफ और बीएफ। बेटिया रानी इससे बचना और बेटे राजा इससे बचना, कोई मतलब नहीं, कोई दोस्ती नहीं। इनसे इश्क लड़ाने का कोई मतलब ही नहीं है। इतना खूबसूरत सीतामढ़ी को छोड़ के आए थे इसीलिए इन लोगों से, और यहां के लोगों पे, Patna में लोगों पे विश्वास करके जो दूसरे जिला से आके रह रहे हैं, इनको मौका मिले तो आपको कब के मार के फेंक देंगे। यहां ये दोस्ती जो है सिर्फ पैसों के लिए है, आपके पैसे को बर्बाद कर देगा। बाकी समझदारी आपके पास में है तो मुबारक हो, होशियार हैं, आराम से रहिए, इत्मीनान से रहिए, अकेले रहिए, अपने परमेश्वर पे भरोसा रखिए और पूरा जी जान लगा के मेहनत कीजिए, और उस इंसान पे भरोसा कीजिए जो आपको अपनी मंजिल से मिलाने के लिए रात दिन पागल है, जो अपनी संस्था में पैसा बनाने के लिए है, वैसे इंसान से आपका कुछ भला नहीं होने वाला। बाकी आपकी इच्छा। तीसरा, किताब, हजार तरीके की किताब है, हजार लोगों से सजेशन लो। हिस्ट्री का हम कुछ और किताब बताएंगे, कुछ और दूसरे टीचर से बोलोगे कुछ और बताएंगे, तीसरे सीनियर भैया से बोलोगे कुछ और, और लगे हाथ जब टॉपर यहां बुलाएंगे तो टॉपर कुछ और बोलेगा, समझ में नहीं आएगा कौन सा किताब लें, और कोई किताब आपके दिमाग में नहीं जाएगा। 90% स्टूडेंट यहीं पे फेल करता। 100 किताब से बढ़िया है एक किताब को 100 बार पढ़ लिया जाए। सारा किताब का यूरोपीय कंपनियों का आगमन सेम ही है, थोड़ा शब्दों का बस खेल है, डाटा वही है, कैरेक्टर वही है। अठारह सौ सत्तावन की चाहे कोई भी बुक ले लो, चाहे, चाहे राजीव अहिर साहब की बात कर लो या फिर एस के पांडे सर की बात कर लो, किसी का भी किसी राइटर की बात कर लो, टाइमिंग और कैरेक्टर सेम है। एक ऑथेंटिक बुक और 100 बार पढ़ जाओ। 4 साल है ना, अभी से बचा हुआ 4 साल है ना, हर एक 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 बुक को 4 बार पढ़ जाओ। सिलेक्शन नहीं होगा तो मिलना हमसे, हम यहीं जिंदा खड़ा रहेंगे। और 1 टू 10 में रैंक नहीं आएगा तो कहना रैंक नहीं आएगा। ये संस्था की हर एक ईंट और हर एक जगह से बस एक ही आवाज निकलता, बीपीएससी। दूसरा कुछ निकला है यहां से आवाज, कभी देखे हो?
यहां तभी आओ जब बीपीएससी को क्रैक करने की ताकत रखते हो। भीड़ में बैठने के लिए मेरे पास मत आओ। सीटी शायरी हम नहीं बजवाते हैं, उसके लिए मेरे पास मत आओ। पहला दिन से ही sdm की बीज बोई जाती है, फाउंडेशन की बीज यहां नहीं बोते हैं। फाउंडेशन के बीज बोने के लिए चल जाओ कंपनी में, लगेगा कि है फाउंडेशन, लेकिन वो बीज जो है फाउंडेशन के जगह पे बस तुमको दिखेगा फाउंडेशन, वहां गिरता जो बीज है वो सीधे sdm वाली, ताकि कल जब पौधा निकलेगा तो sdm का पौधा, और जब पौधा पेड़ में कन्वर्ट होगा तो sdm का पेड़। क्या गलत है?
ये आपका एक इंटरव्यू देखे थे यूट्यूब पर, शायद सड़सठवीं के अड़सठवीं वाला में, इसमें आप बोले कि कोई इंस्टीट्यूट के नाम तो लेना नहीं है, हम लेते हैं इंस्टीट्यूट के बारे में बोले कि इतना लड़का पढ़ाते हैं, रिजल्ट देते हैं।
हम्म
बहुत सारे इंस्टीट्यूट का अभी देखे हैं ना कि एक एक सौ लड़का कहाँ से ला दिया है।
हम्म जहां तहां से फोटो खींच देता लगा तक छोड़िए क्या काम।
हाँ, बहुत सारे हैं।
अब नए बच्चे के दिमाग में है ही नहीं, फोटो देख के टीचर देख के लगा जा रहा है तो हम क्या करें, जाओ मरो फंसो, मेरा क्या लोगे। बस इतना तो तय है, हम तो इतना बस कॉन्फिडेंस के साथ में कहते हैं, रोने के लिए मेरे पास आओगे, मैं अपना नाम बदल दूंगा अगर नहीं आए रोने के लिए तो। आज जहां जाना है चल जाओ, कल रोने के लिए तुम मेरे ही पास आओगे चार साल के बाद। और फिर हम क्या कहेंगे, हमारा फीस सत्तर हजार है, देने लायक हो तो बैठो, क्योंकि जगह कहां है मेरे पास बैठाने के लिए, और तुमको पढ़ना है ही है क्या।